Hello student, good morning. तो आज की ये क्लास आप सभी के लिए है। जो भी स्टूडेंट TGT PGT art के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहा है, एग्ज़ाम देना है, तो उसी के लिए मैं ये 1999 यूपी tgt art विषय का पेपर आप सभी से शेयर कर रही हूँ। और आप इसे ज़रूर से देखिएगा, क्योंकि जब हम प्रीवियस क्वेश्चन पेपर देखते हैं तो ही हमें पता चलता है कि पेपर किस पैटर्न से आ रहा था और आने वाले समय में जैसे जैसे पेपर का पैटर्न चेंज हो रहा है तो अब क्वेश्चन कैसे पूछे जाएंगे। और साथ ही मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको डिटेल भी बताऊंगी, जिससे आपके कुछ नए प्रश्न भी बनेंगे। तो चैनल पे नए स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और ऑल वाला बटन क्लिक कीजिएगा, तभी आपको डेली क्लास का नोटिफिकेशन मिलेगा। और जो भी पुराने स्टूडेंट जिन्होंने सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन प्रेस किया है, वो क्या करेंगे, सभी स्टूडेंट शेयर एंड लाइक, यानी कि चैनल पे जो क्लास चल रही है इसको आपको शेयर करना है और लाइक करना है। तो चलिए शुरू करते हैं और आप भी देखिएगा इस पेपर में आपके कितने नंबर आ रहे हैं। ठीक है, तो ये 1999 का पेपर है, जैसा कि मैं पहले ही बता चुकी हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर हम पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे आ चुका है आप सभी के, तो बताइएगा आंसर यहाँ पे, भारतवर्ष में प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज सर्वप्रथम किस क्षेत्र में हुई है? मिर्जापुर होगा, कानपुर, इलाहाबाद, झांसी। तो यहाँ पे आंसर आपका हो जाएगा फर्स्ट, यानी कि मिर्जापुर। तो भारतवर्ष में जो है ये प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज सबसे पहले कहाँ हुई थी? मिर्जापुर में। किसने किया था? आर्चीबाल्ड कार्लाइल, ठीक है, आर्चीबाल्ड कार्लाइल, आर्चीबाल्ड कार्लाइल और किसने? कॉकबर्न ने, ठीक है, जॉन कॉकबर्न ने, कॉकबर्न ने, ठीक है। आर्चीबाल्ड कार्लाइल और जॉन कॉकबर्न ने 1880 में, 1880 में मिर्जापुर यानी कि उत्तर प्रदेश में स्थित विंध्याचल की कैमूर पहाड़ियों में घुड़मंगर नामक स्थान पर खोज किया। ठीक है, तो क्लियर हुआ ये प्रश्न। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। चलिए क्वेश्चन नंबर टू आपका आ गया है, तो बताएंगे आंसर सभी लोग। प्रागैतिहासिक चित्र प्रधानतया किस विषय से संबंधित है? धर्म संबंधी होगा, आखेट संबंधी, युद्ध संबंधी या फिर प्रकृति संबंधी। तो प्रागैतिहासिक चित्र जो है ये प्रधानतया किस विषय से संबंधित है? तो आप लोग याद रखिएगा आंसर यहाँ पर ऑप्शन टू आपका बिल्कुल सही हो जाता है, आखेट संबंधी। प्रागैतिहासिक चित्र जितने भी बने हैं ये मुख्य रूप से आखेट से संबंधित है। और यहाँ पर हिरन, ठीक है, हिरन, बारह सिंघा, बारह सिंघा, इसके अलावा महिष, ठीक है, महिष, और महिष यानी कि भैंसा हो जाएगा और हाथी, ठीक है, घोड़ा, आपको ये चीज़ें मिल सकती हैं इसलिए मैं बता रही हूँ। हाथी, घोड़ा, सुअर, सुअर के साथ साथ यहाँ पर गैंडा है, भालू है, शेर है, जिराफ है, कंगारू, इन सभी पशुओं को शिकार करते हुए चित्रित किया गया है, ठीक है। और अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि किस पशु का सर्वाधिक अंकन हुआ है, किस पशु का सर्वाधिक अंकन हुआ है, तो आप याद रखिएगा कि यहाँ पे हिरन का यानी कि हरिण, ठीक है, हरिण यानी कि हिरन का सर्वाधिक अंकन देखने को मिलता है। अच्छा, पशुओं की तुलना में यहाँ पर पक्षियों का कम अंकन दिखाई देता है, ठीक है। पक्षियों में सर्वाधिक अगर पूछा जाए तो यहाँ पर याद रखिएंगे मोर। ये प्रश्न इम्पॉर्टेंट बन सकते हैं, इसलिए मैं आपको यहाँ पर डिटेल थोड़ा सा बता रही हूँ। इसके अलावा आपने बहुत सारी क्लासेस यूट्यूब पे देखी होंगी जहाँ पे प्रीवियस क्वेश्चन कराए गए हैं, पर मेरा उद्देश्य केवल ये है, एक बार आप इस क्लास को ज़रूर पूरा देखिएगा, आपके पुराने क्वेश्चन तो क्लियर होंगे, साथ में नए क्वेश्चन भी आपको समझ आएंगे। तो यहाँ पर प्रागैतिहासिक चित्र प्रधानतया किस विषय से संबंधित है, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, आखेट संबंधी हो जाएंगे। अगर पूछा जाता है कि सर्वाधिक किस पशु का अंकन हुआ है तो हिरन हो जाएगा, और सर्वाधिक कौन से पक्षी का अंकन देखने को मिलता है तो मोर हो जाएगा, ठीक है। और किन किन पशुओं का यहाँ पर अंकन देखने को मिलता है तो हिरन, बारहसिंघा, महिष, हाथी, घोड़ा, सुअर, गैंडा, भालू, शेर है, जिराफ है, कंगारू, तो इन पशुओं का यहाँ पर चित्र दिखाई देता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री आपका पूछा जा रहा है कि बाघ की गुफाएं कहाँ पर स्थित हैं? महाराष्ट्र हो जाएगा, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजरात। बताएंगे आंसर सभी लोग यहाँ पर करेंगे, हर एक प्रश्न का आंसर आप भी करते रहिए। और यहाँ पर टोटल जो question paper है इसमें देखिएगा कितने प्रश्न आप कर पा रहे हैं। तो बाघ की गुफाएं बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, कहाँ पर स्थित है? ये आपका मध्य प्रदेश में स्थित है। आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा टू। लेकिन इसका थोड़ा सा डिटेल देखेंगे कि बाघ की गुफाएं मध्य प्रदेश के किस जिले में है, तो याद रखिएगा धार। कौन सा जिला है? धार जिले में, ठीक है। बाघ की गुफाएं मध्य प्रदेश के धार जिले में हो जाएंगी। ये जो गुफाएं हैं विंध्याचल पर्वत के दक्षिणी ढलान पर, विंध्याचल पर्वत के दक्षिणी ढलान पर। आप लोग ये इन सब पे फोकस करेंगे क्योंकि ऑप्शन में आपको ये भी मिलेंगे घुमाने के लिए कि सीधे सीधे प्रश्न अब नहीं मिलेंगे क्योंकि वो प्रश्न पूछे जा चुके हैं। तो थोड़ा सा डिटेल पढ़ना है कि विंध्याचल पर्वत के दक्षिणी ढलान पर ये गुफाएं हैं और कौन सी नदी है वहाँ पर, तो नर्मदा की सहायक नदी है, नर्मदा की सहायक नदी जो कि कौन सी नदी है, बागमती, ठीक है, बागमती कहें या फिर बाघिनी, या फिर बाघिनी, ठीक है। तो नर्मदा की सहायक नदी बागमती या फिर बाघिनी नदी से दो से तीन मील दूर, ठीक है, बाघ नामक गांव के पास स्थित है। कौन सा गांव है? तो बाघ, जिसके आधार पर ही यहाँ का नाम बाघ की गुफाएं हैं, ठीक है। यही कारण होता है कि यहाँ की गुफाओं का नाम बाघ रखा गया होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन टू बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर आपका पूछा जाता है, शिव विवाह से संबंधित दृश्य का गुफा चित्र किस गुफा में प्राप्त हुआ? अजंता गुफाएं होंगी, एलोरा गुफाएं, सित्तनवासल या फिर बादामी। तो यहाँ पर पूछा गया शिव विवाह से संबंधित दृश्य जो है किस गुफा में प्राप्त हुआ है? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, बादामी की जो गुफाएं हैं यहाँ पर ही ये शिव विवाह से संबंधित दृश्य प्राप्त हुआ है, ठीक है, बादामी की गुफाओं में। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका फोर क्लियर हो जाएगा। करेक्ट आंसर होगा नंबर चार, बादामी की गुफाएं। चलिए, बादामी गुफा चित्रों की खोज का श्रेय किसे जाता है? तो सभी लोग यहाँ पर जानते होंगे, स्टेला क्रैमरिश, ठीक है, स्टेला क्रैमरिश। बादामी गुफाओं की खोज किसने किया था? स्टेला क्रैमरिश ने किया। और कब किया था? 1924 ईस्वी, ठीक है, 1924 ईस्वी। इसके साथ ही याद रखिएगा कि स्टेला क्रैमरिश जो हैं ये कला भवन शांति निकेतन में कला इतिहास की क्या है, प्रथम शिक्षिका थी, ठीक है। और शिव विवाह से संबंधित दृश्य जो है ये किस गुफा में प्राप्त है? बादामी की गुफाओं में। तो यहाँ पर चौथा ऑप्शन सही हो जाता है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव आ गया है, वात्स्यायन के कामसूत्र में कितनी कलाओं का उल्लेख है? तो सभी लोगों को यहाँ पर मालूम होगा, आंसर जल्दी से लगाएंगे। चौंसठ हो जाएगा, साठ, बहत्तर या फिर सत्तर। शेयर कर दीजिएगा इस क्लास को आप सभी के पास तक, ठीक है। लाइक तो आप तभी कीजिए जब आपको ये चीज़ें अच्छी लग रही हो, लेकिन शेयर आप लोग कर दीजिएगा। तो वात्स्यायन के कामसूत्र में कितनी कलाओं का उल्लेख हो जाएगा? यहाँ पर आंसर आपका राइट हो जाएगा ऑप्शन वन, यानी कि सिक्सटी फोर, चौंसठ कलाएं, ठीक है। तो ऑप्शन वन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर फटाफट आंसर करेंगे। नीले का पूरक अथवा विरोधी रंग का नाम यहाँ पर रंग हो जाएगा। तो नीले का पूरक अथवा विरोधी रंग आपका हो जाएगा नारंगी, ऑप्शन फोर बिल्कुल राइट हो जाएगा। रंग चक्र में आमने सामने जो रंग होते हैं उन्हें हम पूरक रंग अथवा विरोधी रंग कहते हैं, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट्री या फिर अपोजिट कलर कहते हैं। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, हरे का विरोधी कौन सा है? तो हरे का हो जाएगा यहाँ पर लाल। एग्जाम में आपसे ज़रूरी नहीं है कि नीले का ही पूछा जाए, तो याद रखिएगा हरे का विरोधी क्या होगा, लाल हो जाएगा। साथ में नारंगी का विरोधी नीला हो जाएगा, यानी कि नीले का विरोधी नारंगी। और इसके अलावा यहाँ पर ठीक है, पीले का विरोधी रंग पीले का क्या होगा? तो यहाँ पर बैगनी याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा, इसके लिए एक रंग चक्र को याद रखिएगा, तो इससे आपको आसानी हो जाएगी। तो एक सर्कल ऐसे बना लीजिएगा आप, ठीक है। थोड़ा सा सर्कल यहाँ पे सही नहीं बन पा रहा है मेरे से, तो ऐसे करेंगे। इसके बाद आप एक लाइन ऐसे करेंगे और एक लाइन ऐसे, तो ये जो आपका रंग चक्र बन जाएगा। तो यहाँ पे आप आसानी से कर सकते हैं। यहाँ आपका नारंगी हो गया, यहाँ आपका पीला, हरा और यहाँ पर बैगनी और यहाँ पे लाल। तो इस तरह से हरे का विरोधी लाल हो जाएगा और नारंगी का नीला हो जाएगा। यहाँ पर नीला आपका है, पीला यहाँ पर पीला कलर है, तो पीले का यहाँ पर बैगनी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप एग्ज़ाम में भी बना के देख सकते हैं। इसके अलावा रंग के पूरे चैप्टर को मैंने अच्छे से पढ़ाया है, तो चैनल पे वो क्लास पड़ी है, आप देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन आपका आ गया है। उस तत्व का नाम बताना है जिसके अभाव में चित्र की संरचना संभव नहीं है। बिल्कुल रेखा होगा, रंग होगा, रूप, अंतराल। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा आंसर? ऑप्शन फोर, धरातल, ठीक है। तो धरातल के बिना संभव है कि हम कोई चित्र नहीं बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर फोर आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। सरफेस, ठीक है। चित्र बनाने के लिए हमें सरफेस की आवश्यकता होती है, धरातल की आवश्यकता होती है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। चलिए क्वेश्चन नंबर एट, मीर सैयद अली किसके दरबार का मुख्य चित्रकार है? जहांगीर होगा, शाहजहां, अकबर, हुमायूं। मीर सैयद अली, तो मीर सैयद अली जो है इसका उपनाम क्या था? सबसे पहले याद रखिएगा इसका उपनाम, ठीक है, मीर सैयद अली का उपनाम क्या है? तो इसका उपनाम है जुदाई। क्या नाम है? जुदाई। मीर सैयद अली का उपनाम जुदाई है, जो कि अकबर के दरबार का क्या था? मुख्य चित्रकार था, मीर मुसब्बिर जिसे कहा जाता है, ठीक है। तो ये अकबर के दरबार का मुख्य चित्रकार हो जाएगा। ऑप्शन थ्री यहाँ पे जिन्होंने लगाया है आंसर उनका बिल्कुल सही होगा। आगे बढ़ेंगे हम अगले प्रश्न पर। क्वेश्चन नंबर नाइन आपका है, पोथी चित्रण का प्रारंभ किस शैली में हुआ? पाल, जैन, मुगल, राजपूत। तो पोथी चित्रण का प्रारंभ जो होता है यहाँ पर पाल शैली में होता है। ऑप्शन वन जिन्होंने आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो यहाँ पर पोथी चित्रण का आरंभ पाल शैली से होता है और <clears throat> ठीक है, याद रखिएगा। और यहाँ पर जो है अधिकांश चित्र जो है पोथियों में प्राप्त होते हैं इस शैली में, ठीक है। और यह शैली जो है नाग शैली <clears throat> के नाम से जानी जाती है और इसका उल्लेख जो है, सॉरी गले में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गई है। <clears throat> <coughs> इसका उल्लेख कौन करता है? तो तिब्बती इतिहासकार हैं लामा तारानाथ, उन्होंने ही इसका उल्लेख किया है। ठीक है, और इस शैली के जो अधिकांश चित्र हैं वो पोथियों में प्राप्त होते हैं। ताड़पत्रों में भी चित्र बनाए गए हैं, पोथियों में अधिकांश चित्र प्राप्त होते हैं। तो प्रश्न है कि पोथी चित्रण का प्रारंभ किस शैली में हुआ? पाल शैली। आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन बिल्कुल राइट होगा। Next question, question number ten, Ajanta की किस गुफा में हंस जातक भीति चित्रण है? यहाँ पर बात अब अजंता की गुफाओं की है तो कुछ और भी यहाँ पर डिस्कस करते हुए बनता है। चलिए, अजंता की किस गुफा में हंस जातक भित्ति चित्रण है? आंसर सभी लोग बताएंगे यहाँ पर। तो आपका ऑप्शन वन बिल्कुल राइट हो जाएगा, गुफा संख्या सत्रह आपका हो जाएगा जहाँ पर हंस जातक भित्ति चित्रण है। चलिए, अजंता की जो गुफा संख्या सत्रह है यहाँ पर याद रखिएगा सर्वाधिक संख्या में चित्र सुरक्षित हैं। अच्छा, इसे क्या कहा जाता है? गुफा संख्या जो सत्रह है इसे चित्रशाला कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? चित्रशाला कहा जाता है। आर्ट गैलरी के नाम से जाना जाता है। ठीक है, क्योंकि इस गुफा से प्राप्त बहुत सारे चित्र हैं, जैसे कि हंस जातक है, राहुल समर्पण का चित्र यहाँ से प्राप्त हुआ है जिसे हम बिद्धु यानी कि बुद्ध भिक्षुक के रूप में भी जानते हैं। महाकपि जातक, ठीक है, महाकपि जातक ये भी आपका गुफा संख्या सत्रह में मिलता है। सिंहलावदान की कथा है, मृग जातक है, वेशांतर जातक है, छदंत जातक जो कि आपको गुफा संख्या दस में भी मिलते हैं। कुछ चित्र ऐसे हैं जो और भी गुफाओं में मिलते हैं, लेकिन गुफा संख्या सत्रह चित्रशाला कही जाती है। यहाँ पे सर्वाधिक संख्या में सुरक्षित चित्र प्राप्त होते हैं। तो महासुत सोम जातक है, शाम जातक है, नलगिरी, इन सभी का चित्र यहाँ पर मिलता है। तो याद रखेंगे गुफा संख्या सत्रह जिसे चित्रशाला आर्ट गैलरी के नाम से जाना जाता है। और यहाँ पे जो भी चित्र मैंने बताए हैं इम्पॉर्टेंट यहाँ पे मिलते हैं, उनको आप ज़रूर से देख लीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन आ गया है। अजंता की गुफा संख्या एक का निर्माण काल पूछा जाता है, तो यहाँ पर बताएंगे पाँचवीं शताब्दी, छठी शताब्दी, सातवीं शताब्दी या फिर आठवीं शताब्दी। तो अजंता की जो गुफाएं हैं इनका जो निर्माण काल है, यानी कि गुफा संख्या एक का जो निर्माण काल है, ये आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा सातवीं शताब्दी। तो ऑप्शन थ्री यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। ठीक है, अजंता की जो पहली गुफा है विहार गुफा है और इसका निर्माण काल सातवीं शताब्दी होगा। ठीक है, यहाँ के चित्रों का निर्माण वाकाटक के समय में और अंतिम वर्ष चालुक्य राजाओं के समय में हुआ था। ठीक है, चालुक्य के काल से ही अजंता कला का पतन प्रारंभ हो गया था। तो यहाँ पर बुद्ध की जो आकृति का अंकन है वो यहाँ पर राजसी रूप में देखने को मिलता है। ठीक है, जातक कथाओं के स्थान पर यहाँ पर सम्राटों के जीवन से संबंधित चित्र बनने लगे थे।
तो यहाँ पर ध्यान देंगे, अजंता की जो गुफा संख्या एक है इसका निर्माण काल है सातवीं शताब्दी। क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर यहाँ पर थ्री जिन्होंने दिया है बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए प्रश्न है, इनमें कौन असंबद्ध है? मंसूर है, मनोहर है, बेहजाद है, मिस्किन है। तो ऑप्शन यहाँ पर थ्री आपका राइट आंसर हो जाएगा, बेहजाद। चलिए तो यहाँ पर पूछा गया है कौन असंबद्ध है, तो बेहजाद क्या है? बेहजाद जो है ईरान का प्रसिद्ध चित्रकार है। कहाँ का? ईरान का, ठीक है, प्रसिद्ध चित्रकार हो जाएगा। इसके अलावा मंसूर, मनोहर और मिस्किन ये मुगल कालीन चित्रकार थे, ठीक है। बाबर ने बेहजाद के चित्रों की जो आलोचना की थी, और बेहजाद को क्या कहा जाता है? पूर्व का राफेल। ये भी प्रश्न आपका पूछा जाता है। तो पूर्व का राफेल किसे कहा जाता है? बेहजाद को, ठीक है, पूर्व का राफेल बेहजाद को कहा जाता है, याद रखेंगे। ऑप्शन थ्री यहाँ पर जिन्होंने आंसर किया है सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका थर्टीन है, राजपूत शैली किसका सम्मिलित नाम होगा? तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? राजस्थानी मुगल होगा, अपभ्रंश किशनगढ़ होगा, राजस्थानी पहाड़ी या फिर जयपुर ईरानी। राजपूत शैली किसका सम्मिलित नाम है? तो यहाँ पर आंसर आपका थ्री बिल्कुल राइट हो जाएगा, राजस्थानी पहाड़ी, ठीक है। राजपूत शैली जो है राजस्थानी पहाड़ी का ही सम्मिलित नाम है। थ्री आंसर यहाँ पर जिन्होंने दिया है बिल्कुल राइट हो जाएगा। अच्छा, राजस्थानी शैली की खोज का श्रेय किसे दिया जाता है? तो याद रखिएगा डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी को, ठीक है। आनंद कुमार स्वामी ने इस शैली की उत्पत्ति सोलहवीं शताब्दी में माना है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, राग दीपक चित्र किस शैली का है? मेवाड़ शैली, बसोहली शैली, किशनगढ़ शैली, बूंदी शैली। राग दीपक चित्र जो है ये आपका हो जाएगा बूंदी शैली, तो ऑप्शन फोर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। और बूंदी शैली के जो आरंभिक चित्र हैं ये चुनार रागमाला से संबंधित है, ठीक है। इस शैली का रागमाला पर आधारित एक चित्र है राग दीपक। कौन सा चित्र है? राग दीपक। चलिए तो बताएंगे वर्तमान में ये कहाँ पर सुरक्षित है। तो ध्यान दीजिएगा, राग दीपक जो चित्र है ये वर्तमान में भारत कला भवन वाराणसी में, कहाँ पर? भारत कला भवन वाराणसी में ये जो राग दीपक चित्र है ये वहाँ पर सुरक्षित है। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, किशनगढ़ के कवि, कलाकार, कला मर्मज्ञ शासक का नाम बताइएगा। मान सिंह होंगे, सावंत सिंह, संसार चंद या फिर हरि सिंह। तो यहाँ पे ऑप्शन टू आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, सावंत सिंह हो जाएंगे। किशनगढ़ के कवि, कलाकार, कला मर्मज्ञ शासक का नाम क्या है? सावंत सिंह है। ठीक है, सावंत सिंह का जन्म यहाँ पे सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था। ये वल्लभ संप्रदाय के अनुयायी थे और इनके जो धर्म गुरु थे वो रणछोड़ जी थे। ठीक है, सावंत सिंह ने लगभग पचहत्तर ग्रंथों की रचना की जो नागर समुच्चय के नाम से प्रसिद्ध है। नागर समुच्चय के नाम से फेमस है, नागर समुच्चय। ठीक है, नागर समुच्चय के नाम से फेमस है और उनके द्वारा निर्मित एक रेखाचित्र भी प्राप्त हुआ है। अच्छा, किशनगढ़ शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय किसे जाता है? तो याद रखिएगा एरिक डिकिंसन को जाता है। और इनकी एक प्रसिद्ध पुस्तक है एरिक डिकिंसन की, जो फेमस पुस्तक है वो है किशनगढ़ पेंटिंग। ठीक है, किशनगढ़ शैली के जो आलोचक थे फेमस वो थे फयाज अली खां। तो ये सारी चीज़ें याद रखिएगा, एक प्रश्न से रिलेटेड जो जो इम्पोर्टेंट है वो मैं यहाँ पर आपको जानकारी देते हुए चल रही हूँ। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, गुप्त काल की सर्वप्रमुख विशेषता क्या है? मूर्ति कला होगा, मंदिरों का निर्माण होगा, चित्रकला होगा या फिर काष्ठ कला। तो बात यहाँ पर गुप्त काल की है और यहाँ पे जो गुप्त काल की सर्वप्रमुख विशेषता है वो हो जाएगा ऑप्शन टू बिल्कुल राइट, मंदिरों का निर्माण। ऑप्शन टू यहाँ पर आपका जितने लोगों ने आंसर किया है सही होगा। ठीक है, गुप्त काल को भारतीय इतिहास में स्वर्ण युग या फिर क्लासिकल पीरियड भी कहा जाता है। ठीक है, पूछा जा सकता है किस युग को स्वर्ण युग कहा जाता है, तो वो आपका गुप्त युग हो जाएगा। गुप्त काल में मंदिर निर्माण कला का जन्म हुआ और ये जो मंदिर थे नागर शैली के थे। ठीक है, यहाँ पर गुप्तकालीन आप लोगों ने देखा होगा देवगढ़ का दशावतार मंदिर, जो कि भारत में पहला शिखर युक्त मंदिर है। तो गुप्त काल का देवगढ़ का दशावतार मंदिर जो है भारत में पहला शिखर युक्त मंदिर कौन सा हो जाएगा? गुप्तकालीन देवगढ़ का दशावतार मंदिर, जो कि पंचायतन शैली में निर्मित है। ठीक है, ये भी याद रखिएगा, पंचायतन शैली में निर्मित ये भारत का पहला मंदिर है, देवगढ़ का दशावतार मंदिर। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, मुगल शैली में व्यक्ति चित्रण को विशेष स्थान किसके समय में मिला? हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां। तो व्यक्ति चित्रण की बात यहाँ पर हो रही है। मुगल शैली में जो व्यक्ति चित्रण है विशेष स्थान किसके समय में मिलता है? तो अकबर के समय में हो जाएगा। ठीक है, अकबर ने अपनी कई शबीहें लगवाई थी। ठीक है, उसने आ, कई अपने दरबारियों के चित्र बनवाए थे, ठीक है, कई उमराओं के चित्र बनवाए थे। व्यक्ति चित्र याद रखिएगा, यहाँ पे व्यक्ति चित्रण की बात हो रही है जिन्हें हम शबीह कहते हैं। तो अकबर के टाइम में इसको विशेष स्थान मिला। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर आपका है एटीन, ईरानी शैली की एक विशेषता क्या हो जाएगी? पृष्ठभूमि होगी, आकृतियाँ, रंग योजनाएं या फिर रेखाएं। तो यहाँ पर ईरानी शैली की विशेषता पूछी गई है, ऑप्शन फोर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, रेखाएं। ईरानी शैली की एक विशेषता रेखा रही है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण एक राष्ट्रकूट नरेश ने कराया था। उस नरेश का नाम क्या था? अमोघ वर्ष होगा, दंती दुर्ग होगा, कृष्ण प्रथम होगा या फिर विक्रमादित्य। तो आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा कृष्ण प्रथम, बिल्कुल राइट हो जाएगा। ऑप्शन थ्री जिन्होंने दिया है सही होगा। एलोरा का जो कैलाश मंदिर है इसका निर्माण राष्ट्रकूट नरेश कृष्ण प्रथम के द्वारा कराया गया था, ठीक है। सात सौ साठ से सात सौ तिरपन ईस्वी यहाँ पर समय इसका माना जाता है। और इसकी जो मूर्तियाँ हैं वो दक्षिण की सभी मूर्तियों से ज़्यादा आकर्षक रही हैं। अच्छा, एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि रावण कैलाश पर्वत हिलाते हुए, तो ये जो है इस मंदिर का प्रमुख मूर्ति शिल्प है, रावण कैलाश पर्वत हिलाते हुए, ठीक है। तो ये एलोरा के कैलाश मंदिर में है। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, कंदरिया महादेव मंदिर कहाँ पर है? सित्तनवासल, सिगिरिया, जोगीमारा, खजुराहो। तो सभी लोगों ने आंसर लगा लिया होगा, ऑप्शन फोर बिल्कुल सही हो जाएगा। कंदरिया महादेव मंदिर कहाँ पर है? तो खजुराहो में है। मध्य प्रदेश के मंदिरों में ये सबसे वृहद मंदिर है, ठीक है। और ये शिव मंदिर है, ठीक है। कंदरिया महादेव मंदिर जो है ये शिव मंदिर है। इसकी लंबाई की बात करें तो इकतीस मीटर होगा, ठीक है, जिसको एक सौ दो फीट है। चौड़ाई यहाँ पर आपकी बीस मीटर है, छाछठ फीट हो जाएगा और ऊंचाई भी इकतीस मीटर, ठीक है, एक सौ दो फीट। तो ये इसकी माप थी। ऑप्शन फोर यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। मंदिर के गर्भगृह में, ठीक है, इम्पोर्टेंट है जानना, संगमरमर का शिवलिंग स्थापित है। मंदिर के गर्भगृह में क्या है? संगमरमर का शिवलिंग है। संगमरमर का पूछा जा सकता है कि शिवलिंग किस चीज़ का है, तो संगमरमर का शिवलिंग है, ठीक है। मंदिर के गर्भगृह में संगमरमर का शिवलिंग स्थापित है। इस मंदिर का निर्माण चंदेल नरेश विद्याधर ने कराया था। किसने? चंदेल नरेश विद्याधर ने एक हजार तीस ईस्वी में कराया था।
ठीक है, मंदिर का जो प्रवेश द्वार है वो कैलाश पर्वत की गुफा जैसा दिखाई देता है और इसीलिए संभवतः इसका नाम कंदरिया महादेव मंदिर पड़ गया। ठीक है, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 21, उदयगिरि की गुफाएं किस धर्म से संबंधित कला को दर्शाती हैं? बौद्ध धर्म, जैन धर्म, हिंदू धर्म, ईसाई धर्म। उदयगिरि की गुफाएं किस धर्म से संबंधित कला को दर्शाती हैं? तो ऑप्शन थ्री बिल्कुल राइट हो जाएगा, हिंदू धर्म। उदयगिरि की जो गुफाएं हैं ये हिंदू धर्म से संबंधित कला को दर्शाती हैं और साथ ही याद रखिएगा ये गुफाएं मध्य प्रदेश के, ठीक है, ये गुफाएं जो हैं मध्य प्रदेश के कहाँ पर स्थित हैं? तो विदिशा में। ठीक है, उदयगिरि की गुफाएं जो कि हिंदू धर्म से संबंधित कला को दर्शाती हैं मध्य प्रदेश के विदिशा में स्थित हैं और यहाँ से जो लेख प्राप्त हुए हैं उनके अनुसार ही इन गुफाओं का जो निर्माण है वो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के द्वारा मध्यकाल में हुआ था। ठीक है, द्वितीय चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में हुआ था। यहाँ पर कुल 20 गुफाएं हैं, याद रखिएगा 20 गुफाएं हैं। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 22, कीर्ति स्तंभ कहाँ पर है? बीजापुर, जयपुर, ग्वालियर, चित्तौड़गढ़। तो ऑप्शन फोर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, कीर्ति स्तंभ आपका चित्तौड़गढ़ में है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। यहाँ पर फोर आंसर राइट हो जाएगा, चित्तौड़गढ़। क्वेश्चन नंबर 23, आधुनिक भारतीय चित्रकारों में कौन लोक कला से प्रभावित कलाकार है? नंदलाल बसु होंगे, यामिनी राय होंगे, कनु देसाई होंगे, मुकुल डे होंगे। आधुनिक भारतीय चित्रकारों में कौन लोक कला से प्रभावित कलाकार है? तो सभी लोगों ने आंसर लगा लिया होगा। लोक कला से प्रभावित कलाकार अगर पूछे जा रहे हैं तो यामिनी राय याद आ जाएंगे, ऑप्शन टू बिल्कुल सही हो जाएगा। अच्छा, यामिनी राय की जो कला थी इन पर कालीघाट के पटचित्रों का सर्वाधिक प्रभाव देखने को मिलता है और इसके अलावा इनके चित्रों में विष्णुपुर के जोर बांग्ला मंदिर, ठीक है, कि मिट्टी की फलक यानी कि टेराकोटा टाइल से निर्मित, इसका प्रभाव भी यहाँ पर दिखाई देता है। तो विशेषतः यहाँ पर प्रश्न पे ध्यान देंगे कि आधुनिक भारतीय चित्रकारों में कौन लोक कला से प्रभावित है, वो है यामिनी रंजन राय। इनके विषय में डिटेल क्लास आप देख सकते हैं चैनल पे, समकालीन कलाकारों की प्लेलिस्ट जरूर से देख लीजिएगा, वहाँ पे बहुत सारे आपके कलाकारों के विषय में जानकारी मैंने दी है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन।
Question number twenty four, Padma Vibhushan से सम्मानित चित्रकार कौन है? नंदलाल बसु है, असित हालदार है, रविन्द्रनाथ टैगोर है, यामिनी राय है। तो पद्म विभूषण की बात है तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, नंदलाल बसु। नंदलाल बसु को उन्नीस सौ चौवन में भारत सरकार के द्वारा पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था और पद्म विभूषण पाने वाले ये भारत के प्रथम कलाकार बने। ठीक है, तो पूछा जाए कि भारत के कौन से प्रथम कलाकार हैं जिनको भारत सरकार ने पद्म विभूषण से सम्मानित किया, तो वो है नंदलाल बसु, जिन्हें उन्नीस सौ चौवन में पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया और अट्ठासी वर्ष की उम्र में 16 अप्रैल उन्नीस सौ छाछठ में इनका निधन हो गया। ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फाइव, चैतन्य का गृह त्याग चित्र किस चित्रकार ने बनाया? कनु देसाई, क्षितींद्रनाथ मजूमदार, असित कुमार हालदार, नंदलाल बसु। तो ऑप्शन टू बिल्कुल सही हो जाएगा, चैतन्य का गृह त्याग ये जो चित्र है क्षितींद्रनाथ मजूमदार के द्वारा बनाया गया है। ठीक है, क्षितींद्रनाथ मजूमदार जो है ये चैतन्य श्रृंखला के लिए फेमस रहे हैं और इसी श्रृंखला का एक फेमस चित्र है चैतन्य का गृह त्याग। ये किसने बनाया है? क्षितींद्रनाथ मजूमदार ने। तो ऑप्शन टू यहाँ पर जितने लोगों ने दिया है बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, और इस चित्र को अवनी बाबू ने दो सौ रुपये में पुरस्कार स्वरूप इन्हें दिया था। इस चित्र के लिए चैतन्य का जो गृह त्याग चित्र है, इस चित्र पर अवनी बाबू खुश होकर इन्हें दो सौ रुपये का पुरस्कार देते हैं क्षितींद्रनाथ मजूमदार को। ठीक है, वॉश टेक्निक में बनाया है, याद रखिएगा। और भी इन्होंने जो चित्र बनाए हैं जैसे नारी आकृतियों के झुके हुए शीश है, पतली लंबी अंगुलियां हैं, शरीर के तोड़ मोड़ इस दुनिया से। ठीक है, चलो तो ये है भारत का फ्रा एंजिल को कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्या है? क्षितींद्रनाथ मजूमदार को भारत का फ्रा एंजिल को कहा जाता है। ये प्रश्न आपका पूछा जा सकता है किस कलाकार को भारत का फ्रा एंजेल को कहा जाता है, तो वो है क्षितींद्रनाथ मजूमदार। ठीक है, इनके द्वारा बनाए गए चित्रों में है लक्ष्मी, कागज पर टेम्परा में इन्होंने बनाया है, चैतन्य और मोर जो कि रासलीला, प्रभु हरिदास अंतिम अवस्था में, पालित मृग, पालित मृग जो है इनका राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित भी है। तो ये इनके कुछ फेमस चित्र रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ से कितने प्रश्न आपके बन रहे हैं? चैतन्य का गृह त्याग चित्र किस चित्रकार ने बनाया? क्षितींद्रनाथ मजूमदार ने। मजूमदार को दो सौ रुपये इनाम स्वरूप किसने दिया था और किस चित्र के लिए दिया था? तो वो थे अवनी बाबू। चैतन्य के गृह त्याग चित्र से वो काफ़ी खुश होकर क्षितींद्रनाथ मजूमदार को दो सौ रुपये उन्होंने पुरस्कार स्वरूप दिए थे।
भारत का फ्रा एंजेलिको किसे कहा जाता है? क्षितिंद्रनाथ मजुमदार को। इसके अलावा चैतन्य और मोर, पालित मृग, प्रभु हरिदास अंतिम अवस्था में, और इसके अलावा रासलीला है, लक्ष्मी है, ये सभी विशेष चित्र किसने बनाए हैं? मुख्यतः क्षितिंद्रनाथ मजुमदार ने बनाए हैं। आगे बढ़िएगा नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 26, बंगाल शैली के कलाकार नहीं हैं सुरेंद्र कर, शैलेंद्र, रथिन मित्रा, मुकुल डे। तो यहाँ पर ऑप्शन थ्री हो जाएगा रथिन मित्रा, ये बंगाल शैली के कलाकार नहीं है। इसके अलावा सुरेंद्र कर, शैलेंद्र डे, मुकुल डे, ये सभी बंगाल शैली के कलाकार हैं। तो रथिन मित्रा जो है ये कलकत्ता ग्रुप तिरालीस के सदस्य कलाकार थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 27, सैयद हैदर रजा हैं, व्यक्ति चित्रकार हैं, दृश्य चित्रकार हैं, घनवादी चित्रकार या फिर अमूर्त चित्रकार। तो सैयद हैदर रजा, तो ये क्या है? ये हैं, ठीक है, ये मुख्यतः यहाँ पर दृश्य चित्रकार हो जाएंगे। ठीक है, सैयद हैदर रजा जो है ये दृश्य चित्रकार हैं। ऑप्शन टू बिल्कुल सही हो जाएगा। इनके द्वारा जो प्रमुख चित्र बनाए गए हैं, सैरीग्राफी है, चौपाटी है, जमीन है, राजस्थान चित्र श्रृंखला, ग्रीष्म आवास है, कश्मीर की एक गली, ये सभी फेमस चित्र, दृश्य चित्र किसने बनाए हैं? सैयद हैदर रजा ने बनाए हैं। अच्छा, 2007 में इन्होंने रज़ा फाउंडेशन की स्थापना भी की है। ठीक है, रज़ा फाउंडेशन के जो अध्यक्ष थे वो अशोक वाजपेयी थे। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 28, असंबद्ध बताइए, नागजी पटेल, शंखो चौधरी, महेंद्र पांड्या, ज्योति भट्ट। तो यहाँ पर फोर आंसर आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ज्योति भट्ट यहाँ पर अलग हो जाएंगे। ठीक है, ज्योति भट्ट का जन्म जो है वो 12 मार्च 1934 को भावनगर गुजरात में हुआ और ये एक प्रसिद्ध क्या थे? छापाकार थे। क्या थे? छापाकार थे। जन्म 12 मार्च 1934 में, 1934 में भावनगर गुजरात में इनका जन्म हुआ। ये प्रसिद्ध छापाकार थे। जबकि अन्य जो तीन हैं ये नागजी पटेल हैं, शंखो चौधरी और महेंद्र पांड्या, ये क्या हैं? तो ये सभी जो हैं फेमस मूर्तिकार रहे। क्या रहे? फेमस मूर्तिकार। तो इस प्रकार से आपका आंसर पूछा गया है, असंबद्ध बताना है, तो आंसर फोर बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, ज्योति भट्ट यहाँ पर अलग हो जाएंगे क्योंकि ये एक फेमस छापाकार थे। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर 29, चित्रकला की उत्कृष्ट कृति है बनी ठनी की चित्रशैली क्या है? कोटा बूंदी शैली, कांगड़ा शैली, किशनगढ़ शैली या फिर मुगल शैली। तो यहाँ पे ऑप्शन थ्री बिल्कुल राइट हो जाएगा, किशनगढ़ शैली। बनी ठनी जो है ये किशनगढ़ शैली का चित्र है। ठीक है, और इस चित्र की जो रचना है वो निहाल चंद ने की थी। किसने बनाया था? निहाल चंद ने।
ठीक है, और इसे भारत की मोनालिसा भी कहा जाता है। ये जो बनी ठनी का चित्र है इसे भारत की मोनालिसा कहा जाता है, भारत की मोनालिसा। ठीक है, मोनालिसा, यहाँ पर जगह नहीं रहता, थोड़ा सा लिखने में दिक्कत होती है। तो बनी ठनी जो चित्र है भारत की मोनालिसा कहा जाता है। चित्रकार हैं निहाल चंद और ये किशनगढ़ शैली का चित्र है और ये फेमस क्वेश्चन है, इसे ज़रूर से पूछा जाता है। ठीक है, और इस चित्र पर भारत सरकार ने 5 मई, ये इम्पोर्टेंट आपका प्रश्न पूछा जा सकता है कि 5 मई 1973 को भारत सरकार के द्वारा इस चित्र पर एक डाक टिकट जारी किया गया था। वर्तमान में यह राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। तो ये सारी चीज़ें याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी है आपका, चित्रकला की अपभ्रंश शैली को किन शासकों ने संरक्षण प्रदान किया है? विजयनगर और बीजापुर के शासकों ने, चंदेल वंशी शासकों ने, राष्ट्रकूट वंशी शासकों ने, इनमें से कोई नहीं। चित्रकला की जो अपभ्रंश शैली है ये किन शासकों के संरक्षण प्रदान किया गया? तो यहाँ पे ऑप्शन वन आपका बिल्कुल राइट होगा, विजयनगर और बीजापुर के शासकों ने इसे संरक्षण प्रदान किया है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, पल्लव शासकों ने रथ वाले मंदिर किस स्थान पर बनवाए हैं? कांची होगा, ऐहोल होगा, महाबलीपुरम या फिर चेन्नई। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा थ्री सही, महाबलीपुरम जो है यहाँ पर पल्लव शासकों के द्वारा रथ वाले मंदिर बनवाए गए हैं और ये तमिलनाडु में महाबलीपुरम, जिसे मामल्लपुरम भी कहते हैं, बनाए गए हैं। इसके अलावा इन मंदिरों का जो निर्माण है वो नरसिंह वर्मन द्वितीय के द्वारा करवाया गया। ठीक है, ये जो रथ मंदिर है ये ग्रेनाइट चट्टानों को काट कर बनाए गए हैं और ये एक ही पत्थर के टुकड़े को काट कर बनाए जाने के कारण इन्हें एकाश्म मंदिर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एकाश्म मंदिर भी कहा जाता है। ठीक है, एकाश्म रथ मंदिर। इनकी संख्या पाँच है, ये भी आप याद रखिएगा। धर्मराज रथ है, भीम रथ है, अर्जुन रथ है और चौथा नकुल सहदेव रथ, पांचवा कौन सा है? द्रौपदी रथ। फिर से याद रखिएगा, इनकी संख्या पाँच है। पहला कौन सा है? धर्मराज रथ, दूसरा है भीम रथ, तीसरा है अर्जुन रथ, चौथा नकुल सहदेव रथ है और पांचवा द्रौपदी रथ है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे next question. Question number thirty two, Mahatma Buddha को भिक्षुक के रूप में अजंता की किस गुफा में चित्रित किया गया है? गुफा संख्या चौदह, सोलह, सत्रह, इक्कीस। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा सत्रहवीं गुफा, बिल्कुल राइट आंसर ऑप्शन थ्री, जो कि सभी लोगों ने दिया है। चलिए, तो गुफा संख्या सत्रह, जैसा कि मैंने पहले भी बताया, ये चित्रशाला कही जाती है, आर्ट गैलरी के नाम से जानी जाती है। यहाँ पर भिक्षुक बुद्ध यानी कि राहुल समर्पण नामक चित्र भी सर्वाधिक है।
आकर्षक यहाँ पर सर्वाधिक आकर्षक कौन सा चित्र है? भिक्षुक बुद्ध यानी कि राहुल समर्पण भी कहा जाता है। ठीक है, और यहाँ पे बहुत सारे चित्र हैं जो कि मैंने पहले भी आपको बताए हैं। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, गुफाओं की चित्रकला प्लेलिस्ट आप लोग देख लेंगे, वहाँ पे सभी गुफाओं के विषय में डिटेल में मैंने जानकारी दी है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, भगवान की लीलाओं से संबंधित किस भगवान के चित्र राजस्थानी कला में अधिक बने हैं? तो राम होंगे, कृष्ण होंगे, शिव या फिर देवी। तो ऑप्शन टू यहाँ पर आप सभी का सही हो जाएगा, कृष्ण। ठीक है, राजस्थानी शैली जो है यहाँ पर भगवान कृष्ण की लीलाओं से संबंधित चित्र सर्वाधिक मात्रा में बने हैं। ठीक है, और नायक नायिका के रूप में कृष्ण और राधा का ही प्रेम यहाँ पर चित्रित किया गया है। आगे बढ़िएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है थर्टी फोर, रामकिंकर का जन्म हुआ दिल्ली में, बम्बई में, मध्य प्रदेश में, बंगाल में। तो यहाँ पर ऑप्शन फोर बिल्कुल राइट हो जाएगा, रामकिंकर का जन्म बंगाल में हुआ। ठीक है, अच्छा, रामकिंकर बैज को किंकर दा के नाम से भी जाना जाता है, किंकर दा। ठीक है, इनका जन्म 25 मई 1906, 1906 कहाँ पर हुआ था? पश्चिम बंगाल के बांकुरा जिले के जुग्गीपाड़ा गांव में। ठीक है, आधुनिक भारतीय मूर्तिकला का जनक किसे कहा जाता है? तो रामकिंकर बैज को कहा जाता है, आधुनिक भारतीय मूर्तिकला का जनक कहा जाता है। इनकी जो प्रमुख कृतियां हैं <clears throat> सॉरी, संथाल परिवार, ठीक है, संथाल परिवार जो कि 1938 में इन्होंने बनाया है, संथाल परिवार है। यक्ष यक्षिणी है उन्नीस सौ छाछठ में बनाया, लैंप स्टैंड 1940 में, सुजाता 1935 में, हार्वेस्टर भी इन्होंने बनाया उन्नीस सौ तिरालीस में। ठीक है, रविन्द्रनाथ टैगोर की अवाक्ष प्रतिमा भी 1938 में इन्होंने बनाई है। तो ये सभी इनके उत्कृष्ट मूर्तिशिल्प रहे हैं। रामकिंकर बैज का जन्म यहाँ पर बंगाल, ऑप्शन सही हो जाएगा फोर। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, भारत की आधुनिक चित्रकला में तैल रंगों का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया है? रविन्द्रनाथ टैगोर, राजा रवि वर्मा, बेंद्रे, के के हैबर। तो सभी लोगों का आंसर यहाँ पर आ चुका है ऑप्शन टू, राजा रवि वर्मा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। 29 अप्रैल 1848 केरल के एक छोटे से कस्बे किलिमन्नूर में राजा रवि वर्मा का जन्म होता है और आधुनिक चित्रकला के इतिहास में तैल रंगों का प्रयोग करने वाले ये प्रथम कलाकार बन जाते हैं। ठीक है, प्रथम कलाकार बन जाते हैं। अगर पूछा जाए कि इन्होंने रंग प्रशिक्षण जो है किससे लिया, तो ये ब्रिटिश चित्रकार थियोडोर जेनसन से इन्होंने तैल रंग की शिक्षा ली है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में।
क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, भारतीय आधुनिक चित्रकला का इतिहास आरंभ होता है बंगाल स्कूल से, कलकत्ता स्कूल से, मद्रास स्कूल से, इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन वन आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, बंगाल स्कूल से। ठीक है, और इसमें अवनींद्रनाथ टैगोर ने प्रमुख भूमिका निभाई है। ठीक है, अवनींद्रनाथ टैगोर के ही विचारों से एवं ई वी हैवेल के आ, साथ मिलके बंगाल शैली को उन्होंने जन्म दिया। ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पर वन सही हो जाता है, बंगाल स्कूल से। आगे बढ़िएगा, next question. Question number thirty seven, Abanindranath Tagore के शिष्यों में कौन नहीं है? देवी प्रसाद राय चौधरी, नंदलाल बसु, एल एम सेन, गोपाल घोष। तो यहाँ पर गोपाल घोष जो हैं ये इनके शिष्यों में नहीं है। इसके अलावा तीनों देवी प्रसाद राय चौधरी, नंदलाल बसु, एल एम सेन इनके शिष्य हैं। ठीक है, गोपाल घोष जो थे ये देवी प्रसाद राय चौधरी के शिष्य थे। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे फोर आंसर आपका बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, निम्न में कौन सिर्फ चित्रकार है, मूर्तिकार नहीं है? तो जयराम पटेल हैं, रामकिंकर बैज हैं, एन एस बेंद्रे, देवी प्रसाद राय चौधरी। <clears throat> यहाँ पर आपका आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन थ्री, एन एस बेंद्रे। तो एन एस बेंद्रे जो हैं ये चित्रकार हैं, मूर्तिकार नहीं हैं। ये क्या हैं? चित्रकार। ठीक है, इसके अलावा जयराम पटेल, रामकिंकर बैज और देवी प्रसाद राय चौधरी ये मूर्तिकार हैं। एन एस बेंद्रे का जन्म 21 अगस्त 1910 को मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में हुआ था। ठीक है, इन्होंने जो कला की प्रारंभिक शिक्षा ली इंदौर कला महाविद्यालय, ठीक है, डी डी देवलालीकर से प्राप्त की है और मुंबई के sir J J school of art से 1933 में कला में इन्होंने डिप्लोमा प्राप्त किया है। ठीक है, इनका फेमस चित्र है एन एस बेंद्रे का सूर्यमुखी का पुष्प, जो कि ललित कला अकादमी के मोनोग्राफ के मुख्य पृष्ठ पर यानी कि मुख्य पृष्ठ पर छपा हुआ है। याद रखिएगा, सूर्यमुखी का पुष्प किसका चित्र है? एन एस बेंद्रे का। Next question, question number thirty nine, Kshitindranath Majumdar किस विश्वविद्यालय में चित्रकला विभाग के शिक्षक थे? लखनऊ विश्वविद्यालय हो जाएगा, इलाहाबाद विश्वविद्यालय, काशी विद्यापीठ, शांति निकेतन। तो यहाँ पर आपका आंसर सही हो जाएगा इलाहाबाद विश्वविद्यालय। ऑप्शन टू जितने लोगों ने किया है आंसर सही है। चलिए देखेंगे क्षितींद्रनाथ मजुमदार के विषय में। तो क्षितींद्रनाथ मजुमदार, इनका जन्म अठारह सौ इक्यानवे में, ठीक है, पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद जिले में निमतिया के पास जगताई नामक गांव में हुआ था। और ये इलाहाबाद विश्वविद्यालय के तत्कालीन कुलपति डॉक्टर अमरनाथ झा के आमंत्रण पर इलाहाबाद विश्वविद्यालय में आए थे। ठीक है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय दृश्य कला विभाग की स्थापना इन्होंने की थी 1 सितंबर 1942 को और इलाहाबाद विश्वविद्यालय में दृश्य कला विभाग के ये प्रथम अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए। ठीक है, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। Question number 40, किस चित्रकार ने बाघ, अजंता व जोगीमारा के भित्ति चित्रों की प्रतिलिपियां तैयार की हैं? असित कुमार हालदार हैं, गगनेंद्र नाथ टैगोर हैं, यामिनी रंजन राय हैं, अमृता शेरगिल। तो बाघ, अजंता, जोगीमारा के भित्ति चित्रों की प्रतिलिपियां तैयार करने वाले कौन हैं? असित कुमार हालदार। ऑप्शन 1 यहाँ पर सभी का सही हो जाएगा। ठीक है, असित कुमार हालदार जो थे अवनींद्र नाथ टैगोर के चार प्रमुख शिष्यों में से एक थे। ठीक है, तो इन्होंने बाघ, अजंता, जोगीमारा के भित्ति चित्रों की प्रतिलिपियां तैयार की और <clears throat> हालदार जो थे ये पहले भारतीय थे जिन्हें लंदन की रॉयल सोसाइटी ऑफ आर्ट ने 1934 ईस्वी में फेलोशिप प्रदान किया था। ठीक है, उन्होंने कास्ट पर लाख की वार्निश करके टेम्परा विधि से चित्रण की एक विशेष तकनीक भी निर्मित की थी जिसे लैसिट तकनीक कहा जाता है। और इनके चित्रों का सबसे बड़ा संग्रहालय कहाँ है? तो सबसे बड़ा संग्रह आपको इलाहाबाद संग्रहालय प्रयागराज में देखने को मिलता है। Next question, question number 41, Amrita Shergill के चित्रों में किस भावना की झलक अधिक दिखाई पड़ती है? चलिए, उल्लास है, विषाद है, शांति है, उन्मुक्तता। आंसर यहाँ पर सभी लोगों का आ चुका है, ऑप्शन यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। ठीक है, तो अमृता शेरगिल के चित्रों में किस भावना की झलक अधिक दिखाई देती है? तो ऑप्शन 2 बिल्कुल सही हो जाएगा, विषाद। ठीक है, यहाँ पर विषाद आपका आंसर बिल्कुल राइट हो जाएगा। इनके जो प्रमुख चित्र हैं मदर इंडिया, भारती माँ, हिलमैन, हिल वुमेन, ये सभी है। भूख की त्रासदी, बहुत सारे चित्र इन्होंने बनाए हैं बहुत ही कम उम्र में। ठीक है, इनका जल्दी ही निधन हो गया था, तो बहुत ही कम समय में लेकिन बहुत ही बेहतरीन चित्रों का निर्माण किया है अमृता शेरगिल ने। इनके विषय में डिटेल में पढ़ लीजिएगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर 42, अवनींद्रनाथ टैगोर के प्रारंभिक कला गुरु कौन हो जाएंगे? इटालियन कलाकार गिलहार्डी, मदुरै के चित्रकार आलागिरी नायडू, थियोडोर जैनसन, इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन 1 यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाता है, इटालियन कलाकार, सॉरी देखेंगे यहाँ पर ऑप्शन 1 यहाँ पर आपका आंसर सही हो जाता है। इटालियन कलाकार गिलहार्डी जो हैं ये इनके प्रारंभिक कला गुरु हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर 43, निम्न में से उस चित्रकार की पहचान कीजिए जिसने बंगाल शैली से भिन्न शैली में काम किया है। तो कौन हो जाएगा? अवनींद्रनाथ टैगोर, गगनेंद्रनाथ टैगोर, असित कुमार हालदार या फिर नंदलाल बोस। तो सभी लोग आंसर लगा चुके होंगे। ऑप्शन टू गगनेंद्रनाथ टैगोर। गगनेंद्रनाथ टैगोर जो है ये चित्रकार के साथ साथ कार्टूनिस्ट रहे, फोटोग्राफर रहे और अभिनेता भी। ठीक है, इन्होंने बंगाल शैली से हट के घनवादी शैली का सूत्रपात किया भारत में। कौन सी शैली? घनवादी शैली। ठीक है, इनका चित्र है अ टेम्पल क्यूबिस्ट। ठीक है, कागज पर वाश व टेम्परा में बना है, संग्रहित है राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। और ये जो ए टेम्पल क्यूबिस्ट है ये इनका विख्यात घनवादी चित्र है, ये भी याद रखिएगा। आगे बढ़िएगा next question, question number 44, Haripura panel के विषय वस्तु बताइए। भारतीय ग्राम्य जीवन, पौराणिक कथाएं, रामायण, महाभारत। हरिपुरा पैनल की जो विषय वस्तु है ये है आपका भारतीय ग्राम्य जीवन, तो ऑप्शन वन यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आगे बढ़ेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 45, शिल्पकथा व रूपावली पुस्तकों के रचयिता कौन होंगे? असित कुमार हालदार होंगे, नंदलाल बोस होंगे, अवनींद्रनाथ टैगोर या फिर क्षितींद्रनाथ मजुमदार। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, जितने लोगों ने दिया है बिल्कुल सही है, नंदलाल बोस। शिल्पकथा व रूपावली जो पुस्तक है ये नंदलाल बोस के द्वारा लिखी गई। ठीक है, आगे बढ़ेंगे next question, question number 46, Shanti Niketan में कला भवन की स्थापना किस वर्ष में होती है? 1901 में, 1919 में, 1922 में, 1948 में। तो याद रखिएगा शांति निकेतन में कला भवन की जो स्थापना है ये 1919 में होती है। ऑप्शन टू जितने लोगों ने दिया बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 47, ईसा के जीवन पर आधारित चित्र किस कलाकार ने बनाए हैं? एम एफ हुसैन, बेंद्रे, यामिनी राय, गगनेंद्रनाथ टैगोर। ईसा के जीवन पर आधारित चित्र तो ये बनाया है यामिनी रॉय ने। ऑप्शन थ्री बिल्कुल राइट हो जाएगा। इनके और भी चित्र हैं, ईसा का अंतिम भोजन है, क्रूसिफिक्शन है, ईसा को सूली, ब्राउन क्राइस्ट, ये सभी फेमस चित्र हैं यामिनी राय के और भारत में लोक कलाकार के रूप में इन्हें जाना जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन थ्री यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा जो कि आप लोगों ने आंसर किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ेंगे।
क्वेश्चन नंबर 48, मोने के किस चित्र के आधार पर प्रभाववाद का नाम पड़ा है? घास का ढेर, रूओं के गिरजाघर, सूर्योदय का प्रभाव, जीवर्ने के चिनार वृक्ष। तो ऑप्शन थ्री सूर्योदय का प्रभाव, तो इसी के आधार पर प्रभाववाद का नाम रखा गया है और ये मोने के द्वारा बनाया गया चित्र है, तो यहाँ पर ऑप्शन थ्री बिल्कुल राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए क्वेश्चन नंबर 49, निम्न चित्रकारों में से कौन अति यथार्थवाद से प्रभावित है? जे स्वामीनाथन होंगे, विकास भट्टाचार्य होंगे, K S Kulkarni, M F Husain. तो यहाँ पे अति यथार्थवाद की बात हो रही है, ऑप्शन टू आपका आंसर राइट हो जाएगा। सभी ने टू आंसर किया है। विकास भट्टाचार्य अति यथार्थवाद से प्रभावित थे। ठीक है, इनकी एक गुड़िया श्रृंखला जो कि बहुत फेमस है, गुड़िया श्रृंखला, और इस पर प्रश्न हर साल पूछे जाते हैं जब भी एग्जाम होता है। ठीक है, कैनवास पर तैल रंग में बनी हुई है, 1972 में इन्होंने बनाया था। और एक इनका चित्र है ट्यूबवेल का उद्घाटन, इसमें उन्होंने फोटो यथार्थवाद का प्रयोग किया है। ठीक है, विकास के यानी कि विकास भट्टाचार्य जी की जो पहली एकल प्रदर्शनी है वो 1965 ईस्वी में, ठीक है, कोलकाता में हुई थी। 2003 में इन्हें ललित कला अकादमी नई दिल्ली द्वारा रत्न सदस्यता प्रदान किया गया। रत्न सदस्यता का पुरस्कार यानी कि सम्मान इन्हें मिला। याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। तो रत्न सदस्यता किसको मिला है? विकास भट्टाचार्य जी को 2003 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 50, भारतीय कलाकारों में किस पर प्रभाववाद का प्रभाव है? रवि वर्मा होंगे, राम किंकर होंगे, रणवीर सिंह बिष्ट होंगे, रविन्द्रनाथ टैगोर होंगे। भारतीय कलाकारों में किस पर प्रभाववाद का प्रभाव है? तो यहाँ पर ऑप्शन थ्री आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, रणवीर सिंह बिष्ट। ठीक है, रणवीर सिंह बिष्ट के ऊपर प्रभाववाद का प्रभाव दिखाई देता है, इम्प्रेशनिज्म का प्रभाव दिखाई देता है। चलिए आगे बढ़ेंगे। Next question, question number 51, progressive artist group के कलाकार कौन है? तैयब मेहता, गुलाम शेख, हैबर, गायतोंडे। थोड़ी सी क्लास लंबी हो जाएगी इसलिए यहाँ पर अब तो ज़्यादा डिटेल नहीं है। ठीक है, जहाँ इंपॉर्टेंट है वो मैं बताते हुए चल रही हूँ। तो यहाँ पर प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप के कलाकार कौन होंगे? ऑप्शन फोर आपका सही हो जाएगा, वी एस गायतोंडे जो है ये प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप के कलाकार हो जाएंगे। प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप जिसे पैक ग्रुप भी कहा जाता है, ठीक है, 1947 में इसकी स्थापना मुंबई में हुई। फ्रांसिस न्यूटन सूजा इसके संस्थापक थे। रजा हुसैन, आरा गाडे और बाकरे ये क्या थे? मूर्तिकार थे और इनके साथ थे। तो इनका <clears throat> Krishna Khanna और गायतोंडे भी इस ग्रुप से जुड़ गए थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए प्रश्न 52 देखेंगे। प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप की स्थापना कब हुई थी? 1942 में, 1948 में, 1950 में, 1954 में। तो इस तरीके से भी प्रश्न आपके सामने आएगा। तो 1947 से 48 ईस्वी में मुंबई के कुछ कलाकार, जिसमें सूजा है, आरा है, रजा है, हुसैन है, गाडे हैं, बाकरे, इन्होंने मिलकर एक दल बनाया था जिसे प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप कहा गया। बात करें तो इसे संक्षेप में पैक ग्रुप कहा जाता है। और इसकी जो प्रथम कला प्रदर्शनी है बॉम्बे आर्ट सोसाइटी में, ठीक है, 7 जुलाई उन्नीस सौ उनचास में की गई थी। और इसका उद्घाटन किसने किया था? मुल्कराज आनंद ने, जो कि मार्ग पत्रिका के संपादक थे। और पैक ग्रुप की जो दूसरी प्रदर्शनी थी वो ग्रुप तिरालीस के साथ मुंबई में आयोजित की गई थी। ठीक है, और इस प्रदर्शनी के बाद से ही ये जो कला ग्रुप था वो बिखरने लगा था। उन्नीस सौ बावन में बॉम्बे आर्ट सोसाइटी ने पैक ग्रुप की तीसरी और अंतिम प्रदर्शनी आयोजित की थी। तो यहाँ पे प्रश्न पूछा गया कि प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप की स्थापना कब हुई, तो यहाँ पर ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप एग्जाम में लगाइएगा, यहाँ पर ऑप्शन टू 1948 सही हो जाएगा। अगर यहाँ पर 1948 नहीं होता, 1947 होता तो हम उसे ही टिक करते। ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 53, समीक्षावादी कलाकार कौन है? रणवीर सिंह बिष्ट हैं, एन के खन्ना है, रामचंद्र शुक्ल है, मदन लाल नागर हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन थ्री आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, रामचंद्र शुक्ल। और इनके विषय में डिटेल क्लास मैंने दी है, वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 54, कृष्ण खन्ना की चित्रकला में किस शैली का प्रभाव दिखाई देता है? अपभ्रंश शैली, मुगल शैली, राजस्थानी शैली, दक्षिणी शैली। तो कृष्ण खन्ना की शैली में दक्षिणी शैली का प्रभाव दिखाई देता है। ऑप्शन फोर बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, इनके प्रमुख चित्रों की श्रृंखला में है ट्रक है, महाभारत है, महाभारत है, अजनबी है, रागमाला है, पिएटा, ठीक है, ढाबा, ये सभी इनके फेमस हैं चित्र। गांधी डेथ है, बैंड वाला है, म्यूजिशियन है, ये सभी इनके चित्रों की श्रृंखला में शामिल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Question number 55, Calcutta group की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1935 में, 1940 में, 1943 में, 1948 में। तो कलकत्ता ग्रुप की जो स्थापना है ये आपकी 1943 में हुई। ऑप्शन थ्री सभी लोगों ने आंसर बिल्कुल सही दिया है। यहाँ पर कोलकाता ग्रुप की स्थापना 1943 में हुई। ठीक है, मूर्तिकार प्रदोष दास गुप्ता ने शुभो टैगोर, गोपाल घोष, निरोध मजुमदार, हेमंत मिश्र, पारितोष सेन, रथिन मित्रा, जैनवल ओबेदीन, तो ये इन कलाकारों की सहायता से कलकत्ता ग्रुप की स्थापना 1943 में हुई और इस ग्रुप में कुल आठ प्रमुख कलाकार थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 56 है, पिकासो का विश्वविख्यात चित्र ग्वेर्निका किस शैली का है? अति यथार्थवादी, घनवादी, अभिव्यंजनावादी, तीनों। तो यहाँ पर हो जाएगा तीनों। ठीक है, ऑप्शन यहाँ पर फोर बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 57, घनवाद से प्रेरणा लेने के उपरांत निजी विशेषता वाले कलाकार का नाम बताना है। ब्रॉक, ओजेनफेल्ड, के एस कुलकर्णी, राम कुमार। तो यहाँ पर राम कुमार हो जाएंगे, ऑप्शन फोर बिल्कुल सही हो जाएगा। राम कुमार के जो चित्र हैं ये अमूर्तता प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, घनवाद से प्रेरणा लेने के पश्चात ही इन्होंने अपनी निजी विशेषता से अमूर्त घनवादी कृतियों का सृजन किया है। आगे बढ़ेंगे next question. Question number 58, Madras Chola Mandal क्या है? चोल प्रदेश की कमिश्नरी है, चोल लोगों का समूह है, कलाकारों का एक गांव है या इनमें से कोई नहीं। तो मद्रास चोल मंडल क्या है? ये कलाकारों का एक गांव है। ऑप्शन थ्री यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। मद्रास चोल मंडल की जो स्थापना है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में, ठीक है, तांत्रिक कलाकार के सी एस पणिक्कर ने किया था। चोल मंडल आर्टिस्ट विलेज के नाम से जाना जाता है इसे, और ये कलाकारों का भारत में स्थापित पहला गांव है। ठीक है, यहाँ से निर्मित बाटिक कलाकृतियों को इटली को निर्यात किया जाता था। ठीक है, यहाँ से बाटिक कलाकृतियाँ भी निर्मित की गई हैं। तो यहाँ पर देखिएगा मद्रास चोल मंडल क्या है, कलाकारों का एक गांव है, आर्टिस्ट चोलमंडल आर्टिस्ट विलेज के नाम से जाना जाता है। स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में के सी एस पणिक्कर ने किया था। Next question.
क्वेश्चन नंबर 59, किस कलाकार ने चोलमंडल की स्थापना करने में सर्वाधिक योगदान दिया है? Devi Prasad Roy Chowdhury, K C S Panikkar, R V Bhaskaran, Krishna Khanna. तो यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा K C S Panikkar, option two, जो कि आप लोगों ने राइट आंसर दिया है, के सी एस पणिक्कर हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 60, पाकिस्तान से आए विस्थापित कलाकार किस संस्था से जुड़े? Bombay group, progressive artist group, Delhi Shilpi Chakra, progressive printers association. तो यहाँ पर ऑप्शन 3 आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, दिल्ली शिल्पी चक्र। ठीक है, पाकिस्तान से आए जो विस्थापित कलाकार से, ये किस संस्था से जुड़े? दिल्ली शिल्पी चक्र से। दिल्ली शिल्पी चक्र जो है इसकी स्थापना 25 मार्च, 25 मार्च 1949 को शिल्पी चक्र की स्थापना की गई और बीसी सान्याल यानी कि भावेश चंद्र सान्याल ने की। ठीक है, इसमें जो प्रमुख कलाकार थे उनमें धनराज भगत हैं, प्राणनाथ मागो हैं, कंवल कृष्ण, ये सभी यहाँ पे प्रमुख कलाकार थे। इसके अलावा यामिनी राय, के एस कुलकर्णी, जयाप्पा स्वामी और राम कुमार, रामेश्वर ब्रूटा, ये सभी जो हैं बाद में इसके सदस्य बन गए। दिल्ली शिल्पी चक्र की स्थापना, अ, बीसी सान्याल ने की थी 25 मार्च 1949 को और इसके जो संस्थापक थे वो बीसी सान्याल यानी कि भावेश चंद्र सान्याल, जिन्हें भावेश दा भी कहते हैं। ठीक है, प्रथम चेयरमैन चुने गए। आगे बढ़ेंगे next question. Question number 61, Bombay group के नेता कौन थे? S D Chhabra, K K Hebbar, V S Gaitonde, Harkishan Lal. तो यहाँ पे आपका ऑप्शन 2 बिल्कुल राइट हो जाएगा। बॉम्बे ग्रुप के नेता कौन थे? तो यहाँ पे बॉम्बे ग्रुप के नेता हो जाएंगे के के हैबर, ऑप्शन 2 बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए next question, question number 62, PAG के सचिव का नाम बताना है। M F Husain, Mulk Raj Anand, F N Souza, S K Bakre. तो अभी हमने बताया एफ एन सूजा हो जाएंगे, ऑप्शन 3 यहाँ पर सभी ने आंसर किया, सभी का आंसर सही है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है 63, उस ग्रुप का नाम बताइए जिसकी पहली और अंतिम प्रदर्शनी 1963 में हुई। प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप होगा, ग्रुप 1890, शिल्पी चक्र, कलकत्ता ग्रुप। तो यहाँ पे ग्रुप 1890 हो जाएगा। ठीक है, ग्रुप 1890 की जो पहली और अंतिम प्रदर्शनी थी वो, अ, 1963 में रविंद्र भवन नई दिल्ली में आयोजित की गई थी, जिसका उद्घाटन तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने किया था। जवाहरलाल नेहरू ने इसका उद्घाटन किया था। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे ऑप्शन 2 बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 64, ग्रुप 1890 को यह नाम देने के पीछे क्या कारण था? यह 1890 में स्थापित हुआ, इसके 1890 सदस्य थे, यह जिस भवन में स्थापित हुआ उसका नंबर 1890 था, या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे ऑप्शन 3 आपका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा कि यह जिस भवन में स्थापित हुआ था उसका नंबर 1890 था। और इस ग्रुप के जो सदस्य थे जे स्वामीनाथन, एरिक बोवेन, गुलाम मोहम्मद शेख, जे राम पटेल, ज्योति भट्ट, हिम्मत शाह और के अम्बा दास। ठीक है, इस ग्रुप का जो कैटलॉग था वो भारत के मैक्सिको कलाकार राजदूत ऑक्टोवियो पॉच के द्वारा तैयार किया गया था, जो कि एक प्रसिद्ध अतियथार्थवादी कवि थे। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 65, घास का ढेर चित्रमालिका चित्रित करने वाले कलाकार का नाम क्या है? मानेट है, मोने है, पिकासो है, देगा है। तो ऑप्शन 2 आपका बिल्कुल राइट होगा, यहाँ पर मोने हो जाएंगे। ठीक है, घास का ढेर ये जो चित्र है ये मोने के द्वारा बनाया गया है। तैल रंगों से कैनवास पर इन्होंने बनाया है घास का ढेर। 250 चित्रों की एक चित्रमालिका बनाई है। ठीक है, जिसके कुछ चित्र जो है वर्तमान में म्यूसी द ओरसाय पेरिस में सुरक्षित हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 66, नव प्रभाववाद का प्रथम चित्र स्नान स्थल किसने बनाया है? जॉर्ज सोरा, रेनवा, सिन्याक, सेजान। तो स्नान स्थल बनाया है जॉर्ज सोरा ने। ठीक है, नव प्रभाववाद का ये प्रथम चित्र स्नान स्थल किसने बनाया है? जॉर्ज सोरा ने। और ये वर्तमान में कहाँ पर है? नेशनल गैलरी लंदन में सुरक्षित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए क्वेश्चन नंबर 67, अभिव्यंजनावादी चित्रकला का प्रारंभ हुआ इटली में, जर्मनी में, पेरिस में, फ्रांस में। तो ये आपका अभिव्यंजनावादी जो चित्रकला है इसका प्रारंभ कहाँ हुआ? जर्मनी में। ऑप्शन 2 यहाँ पर आपका आंसर सही हो जाएगा, जर्मनी में। ठीक है, और इस आंदोलन के जो प्रणेता थे वो कौन थे? एडवर्ड मुंक। एडवर्ड मुंक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 68, अंतिम भोज चित्र के चित्रकार कौन है? माइकल एंजेलो, रुबेंस है, लियोनार्डो दा विंची, बोत्तिचेली। तो अंतिम भोज जो है ये लियोनार्डो दा विंची का चित्र हो जाएगा। ठीक है, लियोनार्डो दा विंची ने मिलान यानी इटली के सांता मारिया उपासना गृह के मध्य फ्रेस्को सेको माध्यम में इस चित्र को बनाया है, अंतिम भोज यानी कि द लास्ट सपर। ठीक है, इसमें ईसा मसीह के सूली पर चढ़ने के पहले यरूशलेम में ये उनके अंतिम भोजन का चित्र है। तो ये लियोनार्डो दा विंची के द्वारा बनाया गया है। आगे बढ़िएगा नेक्स्ट क्वेश्चन में। चलिए क्वेश्चन नंबर 69, माइकल एंजेलो थे चित्रकार, वास्तुकार, मूर्तिकार तीनों। तो माइकल एंजेलो जो थे ये चित्रकार भी थे, वास्तुकार भी थे, मूर्तिकार भी थे, तीनों हो जाएगा यहाँ पर आपका राइट आंसर। ठीक है, चित्रकार, वास्तुकार, मूर्तिकार तीनों यहाँ पर हो जाएंगे। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि ये प्रधान प्रधानतः क्या थे, मुख्य रूप से क्या थे, अगर आपसे पूछा जाए तो माइकल एंजेलो मुख्य रूप से मुख्य रूप से मूर्तिकार थे। क्या थे? मूर्तिकार थे। प्रश्न के ऊपर डिपेंड है क्या पूछा जा रहा है। अगर आपसे पूछा जाए माइकल एंजेलो मुख्यतः क्या थे तो मूर्तिकार थे और ये गौड़तः चित्रकार थे। ठीक है, इसके अलावा वास्तुकार और कवि भी थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी, प्रख्यात चित्र वीनस का जन्म के चित्रकार कौन है? प्रख्यात चित्र वीनस का जन्म, इसके चित्रकार कौन हो जाएंगे? Botticelli, Raphael, Rubens, van der Weyden. तो प्रख्यात चित्र वीनस का जन्म के चित्रकार कौन हो जाएंगे? तो यहाँ पर ऑप्शन वन आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, बोत्तिचेली हो जाएंगे। ठीक है, ऑप्शन वन बिल्कुल सही हो जाएगा, बोत्तिचेली। वीनस का जन्म यानी कि द बर्थ ऑफ वेनिस, ये बोत्तिचेली के द्वारा बनाया गया है। टेम्परा माध्यम में कैनवास पर बनाया गया है। वर्तमान में उफीजी गैलरी में है। कहाँ पर है? उफीजी गैलरी में ये है, फ्लोरेंस इटली में। ठीक है, next question, question number seventy one है, इंग्लिश भूदृश्य चित्रकार हैं रोनाल्ड्स हो जाएंगे, जॉन ओपी होंगे, टर्नर, रेम्ब्रांट। तो इंग्लिश भूदृश्य चित्रकार के रूप में यहाँ पर टर्नर हो जाएंगे, ऑप्शन थ्री, जो कि सभी लोगों ने सही आंसर दिया है। तो ब्रिटिश दृश्य दृश्य चित्रकार के रूप में टर्नर जाने जाते हैं यहाँ पर, जो कि समुद्री दृश्य, नदियाँ, पर्वत, ठीक है, इन सभी का इन्होंने चित्र बनाया, इन्हें बहुत प्रिय थे। और जन्म इनका 23 अप्रैल 1975 को लंदन में हुआ। 1975 में लंदन में इनका जन्म होता है। ठीक है, इन्होंने विवाह नहीं किया था, ये चीज़ याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। और ठीक है, तो यहाँ पर इनके प्रमुख चित्रों में है पंचक्की का नदी तट, चांदनी रात्रि का अध्ययन इन्होंने बनाया है, लाइबर स्टूडियो का चित्र बनाया है, कोहरे में से उगता सूर्य इन्होंने बनाया है, शेबा की रानी की सागर यात्रा बनाई है, नाला पार करते हुए बनाया, तो ये सभी इन्होंने बनाए हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 72 है, भारतीय चिंतन के अनुसार कला का प्रमुख लक्ष्य क्या हो जाएगा? हृदय स्पर्शी आनंद प्रदान करना, आंखों को सुंदर लगना, इंद्रियों को संतुष्ट करना, जनजीवन की समस्याओं को प्रस्तुत करना। तो भारतीय चिंतन के अनुसार कला का जो प्रमुख लक्ष्य है वो है हृदय स्पर्शी आनंद प्रदान करना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में चलेंगे। क्वेश्चन नंबर है 73, नाट्यशास्त्र में भरत ने कितने भावों का विवेचन किया? 42। यहाँ पर देखेंगे थोड़ा सा ऑप्शन, चलिए 42 हो जाएगा, 36, 49, 45। तो नाट्यशास्त्र में भरत ने कितने भावों का विवेचन किया है सभी लोगों को मालूम है, ऑप्शन 3 बिल्कुल राइट, 49 हो जाएंगे। ठीक है, 49 भावों का विवेचन किया है, जिनमें से 8 यहाँ पर आपके स्थायी हैं। ठीक है, 8 स्थायी हैं, 33 यहाँ पर इन्होंने संचारी भाव बताए हैं और 8 यहाँ पर सात्विक। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर 74, तीन संगीतज्ञ किसकी प्रसिद्ध पेंटिंग होगी? पिकासो हो जाएंगे, नंदलाल बसु, माइकल एंजेलो, इनमें से कोई नहीं। तो तीन संगीतज्ञ, ये है पिकासो की पेंटिंग, ऑप्शन 1 यहाँ पर बिल्कुल राइट आप सभी ने आंसर दिया है। तीन संगीतज्ञ यानी कि थ्री म्यूजिशियन 1921 में, 1921 में पाब्लो पिकासो के द्वारा ये बनाया गया कैनवास पर तैल माध्यम में। ठीक है, और यह जो है museum of, museum of modern art New York में सुरक्षित है। याद रखिएगा, इससे रिलेटेड प्रश्न पूछे जाएंगे, पिछले एग्जाम में भी पूछा गया था, तो याद रखिएगा museum of modern art New York में सुरक्षित है। साथ ही याद रखिएगा कि यह जो है पेंटिंग भारतीय डाक टिकट पर भी छपी है, तो पूछा जा सकता है कि पिकासो की कौन सी पेंटिंग है जो भारतीय डाक टिकट पर छपी है, वो है आपके तीन संगीतज्ञ यानी कि three musician. Next question, question number 75, Madhubani चित्रकारी भारत के किस प्रांत से संबंधित है? बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा। तो यहाँ पे ऑप्शन 1 आपका हो जाएगा बिहार। मधुबनी चित्रकारी जो है ये मिथिला चित्रकारी के नाम से भी जानी जाती है और ये बिहार प्रांत के मधुबनी जिले से संबंधित है। ठीक है, सबसे पहले प्रारंभ में इसे रंगोली के रूप में ज़मीन पर बनाया जाता था और बाद में धीरे-धीरे इसे कपड़ों पर, दीवारों पर, कागज़ पर बनाया जाने लगा। ठीक है, और ये मुख्य रूप से औरतों के द्वारा शुरू किया गया एक घरेलू चित्रकला है। ठीक है, जिसे अब पुरुष भी अपना लिए हैं। और इसमें से आपके बहुत से प्रश्न बनते हैं। ठीक है, बहुत सारे पुरस्कार इसमें मिले हुए हैं, तो आगे प्रश्न आएगा उसमें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। मधुबनी जो लोक कला शैली के चित्रकार हैं इसमें यमुना देवी हैं, शांति देवी हैं, चाणो देवी हैं, विंदेश्वरी देवी हैं, ठीक है, शशिकला देवी हैं, चंद्रकली देवी हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं, नहीं तो क्लास लंबी। क्वेश्चन नंबर 76, मुगल सिंहासन पर जहांगीर के सत्तासीन होने के अवसर पर दरबार का दृश्य किस चित्रकार ने चित्रित किया था? मंसूर, दसवंत, मधु, अबुल हसन। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 आपका बिल्कुल राइट, अबुल हसन, जो कि सभी के द्वारा आंसर दिया गया है। ठीक है, अबुल हसन ने चित्रित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 77, कपड़े पर चित्र चित्रकला का मुख्य स्थल क्या है? जोधपुर है, जयपुर है, उदयपुर है, कोटा। तो ये है आपका उदयपुर, ऑप्शन 3 बिल्कुल राइट हो जाएगा। उदयपुर की स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में महाराणा उदय सिंह ने किया था। ठीक है, इस शहर को झीलों का नगर भी कहा जाता है, भारत का फिनलैंड भी कहा जाता है। उदयपुर कपड़े पर चित्र चित्रकला के लिए मुख्य रूप से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 78 है, सांझी कला किस पर बनाई जाती है? तो कागज़ पर, भूमि पर, कलसे पर, कपड़े पर। लोक कला जो है आपकी, इन पे क्लास मैंने पहले भी दी है, सभी प्रश्न एक साथ करवा दिए हैं जितने भी बनते हैं, उन क्लासेस को आप ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन 2 आपका बिल्कुल सही हो जाता है। सांझी का अर्थ क्या होता है? साज, सज्जा और सजावट। ठीक है, ये जो कला है मथुरा, उत्तर प्रदेश के ब्रज में इसका जन्म हुआ। ठीक है, पहले ये भूमि दीवार पर गोबर से बनाया जाता है और इस शैली के जो प्रवर्तक हैं वो किशोर गोस्वामी व बनवारी सिंह और अन्य चित्रकार। तो मेन आपका जो एग्जाम में क्या प्रश्न पूछा जाता है कि सांझी कला किस पर बनाई जाती है, सांझी का अर्थ क्या है, ये भी पूछा जा सकता है। सज्जा, साज, सजावट, ठीक है, ये कहाँ की है? तो उत्तर प्रदेश के मथुरा। ठीक है, ऑप्शन 2 यहाँ पर सही है। Next question, question number 79, Thanjavur चित्रकला तमिलनाडु का मुख्य विषय क्या है? ग्रामीण जीवन का चित्रण, त्योहारों का चित्रण, हिंदू देवी देवताओं का चित्रण, पशु पक्षी का चित्रण। तो ऑप्शन 3 यहाँ पर राइट हो जाएगा, हिंदू देवी देवताओं का चित्रण। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 80, प्रसिद्ध चित्र नीली रात के चित्रकार कौन होंगे? रामकुमार, पिकासो, रजा हुसैन। तो यहाँ पर एम एफ हुसैन हो जाएंगे। एम एफ हुसैन के विषय में बहुत सारी क्लासेस में मैंने पहले भी बताया है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 81, नंदलाल बसु का जन्म कहाँ हुआ था? बिहार, बंगाल, गुजरात, मध्य प्रदेश। तो इनका जन्म बिहार में होता है। इनका जन्म 3 दिसंबर 1882 को बिहार के मुंगेर जिले के हवेली खड़गपुर नामक कस्बे में हुआ था। ठीक है, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में।
क्वेश्चन नंबर 82, किस आधुनिक भारतीय चित्रकार के रेखांकन पहली नज़र में ठोस काले विस्तार के रूप में दिखाई देते हैं? राम कुमार, नंदलाल बसु, जे राम पटेल, श्यावक्ष छावड़ा। तो यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा थ्री आपका बिल्कुल राइट, जे राम पटेल। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 83, मध्य प्रदेश सरकार ने किस कलाकार को कालिदास सम्मान से सम्मानित किया? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, के जी सुब्रमण्यम हो जाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 84, असंबद्ध चित्रकार का नाम बताना है। जामिनी राय, राम कुमार, बी प्रभा, के एस कुलकर्णी। तो ऑप्शन टू यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, राम कुमार। राम कुमार जो है ये घनवादी दृश्य चित्रकार थे, जबकि बाकी जो तीनों हैं जामिनी राय, के एस कुलकर्णी, बी प्रभा, ये लोक शैली से प्रभावित कलाकार थे। ऑप्शन टू यहाँ पर आपका सही होगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 85, चांद को देखकर भौंकता हुआ कुत्ता, ये जो चित्र है किसने बनाया? Picasso, M F Husain, Joan Miro, Souza. तो चांद कर देखकर भौंकता हुआ कुत्ता ये जॉन मीरो की प्रसिद्ध कृति हो जाएगी। ऑप्शन थ्री आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, जॉन मीरो के द्वारा ये बनाया गया। आगे बढ़ेंगे next question. Question number 86, R S Bisht किस कला महाविद्यालय के प्रधानाचार्य थे? लखनऊ कला महाविद्यालय, J J school of art, Bombay school of arts, इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन वन बिल्कुल राइट हो जाएगा, लखनऊ कला महाविद्यालय। आर एस बिष्ट लखनऊ कला महाविद्यालय के प्रधानाचार्य थे। जन्म 1928 हो जाएगा इनका और निधन 1998। ठीक है, मुख्य रूप से ये सैरा कलाकार यानी कि लैंडस्केप आर्टिस्ट के रूप में फेमस रहे। Next question, question number 87, भारतीय संस्कृति के चार लक्ष्यों में से किसके साथ चित्रकला का संबंध है? धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। तो यहाँ पर ऑप्शन थ्री आपका बिल्कुल हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन थ्री आपका आंसर राइट हो जाएगा। Next question, question number 88, चित्रण के धरातल के कितने आयाम होते हैं? दो, तीन, चार, छः। तो यहाँ पर ऑप्शन वन बिल्कुल राइट होगा। चित्रण के धरातल के दो आयाम होते हैं, लंबाई और चौड़ाई। ऑप्शन वन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। Next question, question number 89, किसी भी वस्तु अथवा आकृति की माप स्वतंत्र रूप में क्या कहलाती है? तो ये आपकी कहलाती है प्रमाण। ऑप्शन वन यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 90 है, समान अथवा सामंजस्यपूर्ण अवयवों की जो पुनरावृत्ति है इससे उत्पन्न निरंतरता को क्या कहते हैं? एकता, लय, प्रभाविता, संतुलन। तो इसे कहते हैं लय। ऑप्शन यहाँ पर टू बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, लय जिसका अर्थ है प्रवाह। ठीक, लय को ही चित्र का प्राण माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 91, कल्पसूत्र ग्रंथों के चित्रण किस शैली में हुए हैं? पाल शैली, राजस्थानी शैली, जैन शैली, पहाड़ी शैली। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, जैन शैली। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर 92 देखेंगे, विश्व प्रसिद्ध बाज पक्षी का चित्र निम्न में से किस चित्रकार ने बनाया था? उस्ताद बशीर, उस्ताद मंसूर, उस्ताद मान खां, उस्ताद सैयद अली खां। क्वेश्चन नंबर 92, तो यहाँ पर सभी लोग जानते हैं कि उस्ताद मंसूर जो हैं इन्होंने ही बाज पक्षी का चित्र बनाया, तो ऑप्शन टू आपका आंसर हो जाएगा। इसके अलावा मंसूर जो हैं, ठीक है, पक्षी, पशु पक्षी और फूलों के चित्रण के लिए जाने जाते हैं। ठीक है, ये मुगल शैली के हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 93, सर्वप्रथम किसने नाट्यशास्त्र में आठ रसों को बतलाया है? आचार्य उद्भट होंगे, आचार्य बाण भट्ट, आचार्य भरत मुनि, आचार्य नारायण मुनि। तो सबसे पहले नाट्यशास्त्र में आठ रसों को बतलाने वाले हैं भरत मुनि। ऑप्शन थ्री यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा। रस सिद्धांत के प्रवर्तक माने जाते हैं भरत मुनि और प्रथम शती ईसा पूर्व इन्होंने नाट्यशास्त्र रस विषयक सबसे प्राचीन ग्रंथ की रचना की है। ठीक है, यहाँ पर इन्होंने रस का मूल आधार स्थायी भाव को बताया है। तो भरत मुनि ने आठ स्थायी भाव बताए हैं और उसके आठ रस भी माने हैं। Next question, question number 94, Abul Hasan के पिता का नाम क्या था? बसावन, आकारिजा, मनोहर, मंसूर। तो अबुल हसन के जो पिता थे इनका नाम है आकारिजा। ऑप्शन टू यहाँ पर आंसर सभी लोगों का सही हो जाएगा और सभी ने आंसर किया होगा ऑप्शन टू, उम्मीद करते हैं। ठीक है, जहांगीर युग का सर्वश्रेष्ठ चित्रकार, सर्वश्रेष्ठ चित्रकार अबुल हसन को माना जाता है। जहांगीर ने उसे नादिर उज्जमा की उपाधि, वंडर ऑफ द एज की उपाधि दिया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिशन दास निपुण थे छवि चित्र में, भूदृश्य में, ऐतिहासिक दृश्य में, शिकार दृश्य में। तो बिशन दास जो हैं ये छवि चित्र बनाने में माहिर थे। ठीक है, अच्छा, जहांगीर ने अपने आत्मचरित्र में स्वयं ही लिखा है कि बिशन दास जो हैं शबीह लगाने में बेजोड़ हैं, यानी कि इन्हें छवि चित्र बनाने में निपुण कलाकार माने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर 96, पंचतंत्र का फारसी अनुवाद है <clears throat> अमीर हमजा हो जाएगा, चंगेज नामा, नलदमन, अयार दानिश। यहाँ पर ऑप्शन फोर हो जाएगा अयार दानिश। पंचतंत्र का जो फारसी अनुवाद है अयार दानिश होगा, ठीक है। और ये पशु पक्षियों के किस्से कहानी वाला ग्रंथ है, ठीक है। तो उन्नीस सौ अट्ठावन में ये पूर्ण हुआ था। एक सौ चौंसठ चित्र थे इसमें, पूछा भी जा सकता है कुल कितने चित्र हैं, तो यहाँ पर इसमें एक सौ चौंसठ चित्र थे जिसमें से कुल छियानवे चित्र ही उपलब्ध हो पाए हैं, ठीक है। और जिनमें से पचास चित्र जो है चेस्टर बीटी संग्रहालय डबलिन में संग्रहित हैं। Next question, question number 97 देखेंगे। जोगीमारा के चित्र बने हैं छत पर, लाल पृष्ठभूमि पर, सफ़ेद पृष्ठभूमि पर, पीली पृष्ठभूमि पर। तो जोगीमारा जो कि छत्तीसगढ़ के सरगुजा जिले में रामगढ़ पहाड़ी पर स्थित है जोगीमारा की गुफाएं, और यहाँ पर छत पर चित्र प्राप्त हुए हैं। तो ऑप्शन वन आपका बिल्कुल राइट होता है। और इसका जो माप है ये आपसे पूछा जाता है, तो ये गुफा जो है दस फीट लंबी है आपकी, ठीक है, छः फीट चौड़ी है, चौड़ाई इसकी छः फीट है और छः ही फीट ये ऊंची है, ठीक है। यानी कि ten into six into six माप आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए, अच्छा, भीति चित्रों का जो प्रारंभ हुआ था इस तकनीक का इसी गुफा से प्रारंभ हुआ था, ये भी याद रखिएगा। Next question, question number 98, Bhimbetka गुहाएं कहाँ पर स्थित हैं? राजस्थान में, उत्तर प्रदेश में, बिहार में, मध्य प्रदेश में। तो सभी लोग जानते हैं कि भीमबेटका की जो गुफाएं हैं ये गुफाएं मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल, ठीक है, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से 45 किलोमीटर दक्षिण में होशंगाबाद से भोपाल की ओर जाने वाली जो रेल लाइन बरखेड़ा और उबेदुल्लागंज स्टेशन, मेन नाम याद को याद रखना है, नाम बरखेड़ा और उबेदुल्लागंज स्टेशन पड़ता है, ठीक है। तो कहाँ पर है ये? मध्य प्रदेश में है। भीमबेटका नामक पहाड़ी पर स्थित है। कौन सा स्टेशन है? बरखेड़ा और उबेदुल्लागंज, ठीक है, भोपाल शहर के पास है, तो ये भी याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। चलिए, अच्छा, दो हज़ार तीन में, 2003 में यूनेस्को द्वारा इसे विश्व धरोहर स्थल भी घोषित किया गया है। Next question, question number 99, भारतीय लघु चित्रों की बूंदी शैली का उत्कर्ष किसके समय में होता है? राव छतर सिंह, राव भाव सिंह, सवाई जय सिंह, राव उमेद सिंह। तो यहाँ पर राव उमेद सिंह हो जाएंगे। बूंदी शैली का उत्कर्ष की बात है तो राव उमेद सिंह हो जाएंगे। राव उमेद सिंह के शासनकाल में ही बूंदी शैली का उत्कर्ष माना जाता है, ठीक है।
चलिए, तो यहाँ पर चौथा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। Next question, question number hundred है यहाँ पर, महाराजा संसार चंद इस शैली की चित्रकला के महान संरक्षक थे। कांगड़ा होगा, गढ़वाल, बसोहली, गुलेर। तो संसार चंद की बात जब भी की जाएगी तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि महाराजा संसार चंद जो थे ये कांगड़ा शैली के संरक्षक थे। तो ऑप्शन वन यहाँ पर आपका हो जाएगा कांगड़ा शैली, इनके समय में ही चरमोत्कर्ष पर पहुंची थी। ठीक है, ये कटोच वंश के राजा थे। ठीक है, और संसार चंद के जो दरबारी चित्रकार थे उसमें कुशन लाल का नाम आता है। पहला कुशन लाल और दूसरा फत्तू, जिसपे कि मंडी शैली में कार्य किया है। ठीक है, एक अन्य नाम और भी आता है परखू, और इसका उल्लेख वेडन पावेल ने किया है। ठीक है, कांगड़ा शैली में कृष्ण संबंधी चित्र मुख्य रूप से बने हैं। चलिए, तो यहाँ पर आंसर वन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, कांगड़ा हो जाएगा। तो ये थे 1999 टीजीटी यूपी टीजीटी का पेपर था, जहाँ पर आपके 100 क्वेश्चन इसमें पूछे गए थे। तो जल्दी से बताइएगा कि 100 में से कितने प्रश्न आपके सही हो रहे हैं, और ये प्रश्न आपके लिए काफ़ी हल्के लगेंगे, बहुत इजी क्वेश्चन लगेंगे, क्योंकि आपने कई बार इस पेपर को देख लिया है। ठीक है, तो उस समय जब ये पूछा गया था तो उस समय यही पेपर लोगों को टफ लगा होगा, लेकिन आज के समय में आपके पेपर का पैटर्न थोड़ा सा चेंज हो रहा है। तो ये मैं सिर्फ इसलिए आपसे शेयर कर रही हूँ कि जो प्रीवियस क्वेश्चन है उनको ज़रूर से तैयार कीजिएगा, और अगर आपके पूरे प्रीवियस क्वेश्चन तैयार रहेंगे तो उसमें आप नए क्वेश्चंस को भी जब तैयार करके चलेंगे तो सिलेक्शन आपके ज़्यादा होने के चांसेस है, क्योंकि प्रीवियस क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं प्लस नए क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर डेली फोर पी एम पर आपकी एम सी क्यू वाली क्लास होती है, Shivani art classes. यहाँ पर आपको अच्छे प्रैक्टिस सेट कराए जा रहे हैं, अगर आप करना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं। और इसके अलावा प्रीवियस क्वेश्चन इसी तरह से मैं आपको डेली प्रीमियर करके ये क्लास दिया करूँगी। ठीक है, तो चलिए, क्लास अच्छी लगी है लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, नए होंगे तो बेल आइकन को प्रेस करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट अगले प्रीवियस क्वेश्चन पेपर में, तब तक के लिए धन्यवाद।